हेलो एवरीवन, मैं हूं अंकिता, आपकी इंग्लिश एजुकेटर, और स्वागत करती हूं आपका Magnet Brains पर। और आज मैं लेकर आई हूं class 10th english first flight का chapter 4 from the diary of Anne Frank. और आज हम कवर करेंगे इस चैप्टर का समरी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बनाए हैं जिन्हें जानना बहुत ही ज़रूरी है इससे पहले कि आप इस चैप्टर को पूरा समझें या इसकी समरी पर जाएं। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट है from the diary of Anne Frank, originally referred as the diary of a young girl. ये जो चैप्टर है या जिस डायरी के बारे में हम बात कर रहे हैं उसका नाम है from the diary of Anne Frank. लेकिन ओरिजिनली जब इसका नाम, जो सबसे पहले नाम था या ओरिजिनल नाम था वो था the diary of a young girl. बाद में जाके इस, अ, ओरिजिनल, अ, टाइटल को चेंज करके हमने वो टाइटल किया जो आज हम सब जानते हैं और वो है from the diary of Anne Frank. Second point है, एन फ्रैंक का जो पूरा नाम है वो है एनालीज मारी फ्रैंक और इसको हम प्रोनाउंस कर सकते हैं एनालीज मारी फ्रांक, जो कि एक जर्मन, अ, प्रोनाउंसिएशन है। नेक्स्ट है, उनका जन्म हुआ था 12 जून 1929 और उनकी डेथ हुई थी फरवरी या मार्च में कहीं इन 1945। उनकी जो डेथ की डेट है, एग्जैक्ट डेट और मंथ पता नहीं है, सिर्फ ईयर ही पता है। वो एक जर्मन, अ, बॉर्न जूइश लड़की हैं, यानी उनका जो धर्म है वो, जो रिलीजन है वो ज्यू का था, यानी यहूदी था, और वो जर्मनी में जन्म लिया था उन्होंने। रीज़न ऑफ डेथ, उनकी डेथ कैसे हुई थी? टाइफस इन बर्जन बेल्सन, यानी बर्जन बेल्सन क्या है? बर्जन बेल्सन वही कंसंट्रेशन कैंप है जहाँ पर नाजीज, अ, जितने भी ज्यूज़ हैं उन्हें ले जाके, अ, जेल में डाल देते थे, उन्हें व-, वहाँ पर कैद रखते थे। और कारण ये था कि जो भी जर्मन लोग जो ब-, अ, बाहर की किसी दूसरी जेलों में बंद हैं, ओवरसीज़ या अब्रॉड में दूसरे देशों में, शहरों में जहाँ उनको कैद में रखा हुआ है, उन्हें छुड़वाने के लिए ये ज-, अ, ज्यूज़ को कैद में रखते थे। तो एक एक्सचेंज होता था कि ज्यूज़ को वो भेज देते थे जेल में डालने के लिए और बदले में जो जितने भी जर्मन थे उन्हें छुड़वा लिया जाता था। तो वहाँ वो कैंप का नाम है बर्जन बेल्सन। और उस कैंप में जब, अ, फ्रैंक फैमिली को लेकर जाया गया तो वहाँ पर एन फ्रैंक को एक बीमारी हो गई, टाइफस करके। ये एक इन्फेक्शन होता है और इसी, अ, बीमारी की वजह से इनकी डेथ हो गई थी। इनके, अ, फैमिली की तरफ बढ़ते हैं। इनके फादर का नाम है ऑटो फ्रैंक, इनकी मदर का नाम है एडिथ होलैंडर फ्रैंक, इनकी सिस्टर का नाम है मार्गट फ्रैंक।
और एनीज डायरी यानी एनी की जो डायरी है जिसे किटी भी कह सकते हैं, क्योंकि एनी ने अपनी डायरी को एक नाम दिया था जिसका नाम है किटी, तो उसे किटी भी कहा जा सकता है। It was a thirteenth birthday present from her parents. It chronicles the events of her life from 12 June 1942 to 1 August 1944. ये वही डायरी है जो उनके पेरेंट्स ने उन्हें उनके थर्टीन्थ बर्थडे पर गिफ्ट की थी इन 1942। इस डायरी में इनके बर्थडे से लेकर, यानी इस डेट से लेकर इस डेट तक के सारे इवेंट्स का रिकॉर्ड मौजूद है। यहाँ मैं आपको ये भी समझा दूँ कि मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में भी एक्सप्लेनेशन के दौरान भी ये डेट्स आपको एक क्लियर करने की कोशिश की थी कि उन्होंने अपनी डायरी एक्चुअल में लिखना स्टार्ट कब किया था। तो बेसिकली जब उनका बर्थडे था which is which was on twelfth of June, जिस दिन उन्हें ये डायरी मिली, वो डायरी मिलते ही वो इतनी एक्साइटेड थी कि उन्होंने उसमें एक बात लिख दी कि तुम वही डायरी हो, तुम वही एक फ्रेंड हो मेरे, जिससे मैं अपने सारे सीक्रेट्स और अपने मन की सारी बातें शेयर करने वाली हूँ। लेकिन ये कोट लिखने के बाद उन्होंने उस डायरी को रख दिया था साइड में, और वो जब भी उनके मन में कोई बात आती वो लिखती, ऐसे किसी मोमेंट का वेट कर रही थी कि जब वो लिखना उसमें चाहेंगी। बट अनफॉर्चुनेटली मोमेंट जो आया वो ये था कि उन्हें अपना शहर, उन्हें फ्रैंकफर्ट अपना घर छोड़कर जाना पड़ा, छुपने छुपना पड़ा नाजीज से, और छोड़ वो एम्स्टर्डम चली गई, वहाँ पर रहने लगी। नाजी से छुप के वहाँ पे उनकी पूरी फैमिली रहने लगी। तो एक्चुअल में उन्होंने डायरी जो लिखना शुरू किया था वो लिखना शुरू किया था फोर्टीन्थ ऑफ जून। ऑल राइट, तो <coughs> तो स्टूडेंट्स इन डेट्स के अंदर आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। ट्वेल्थ जून को उन्होंने अपनी डायरी में सबसे पहली बात, जैसे हम नई नई कॉपीज़ या नोटबुक्स लिखते हैं, सबसे पहले अपना नाम उसमें लिखते हैं ना कि हाँ भाई मेरी हो गई अब ये डायरी, फुल ऑन मेरी है, एक तरीके से अधिकार जमा लेना। लेकिन एक्चुअल में जो इवेंट्स, ये जो क्रॉनिकल्स या इवेंट जो उन्होंने रिकॉर्ड करना शुरू किया था वो एक्चुअल में शुरू किया था अपने बर्थडे के दो दिन बाद, यानी फोर्टीन्थ ऑफ जून 1942 को। अब हम देख लेते हैं इसकी summary. Anne Frank the diary of a young girl, ये जो है इसका ओरिजिनल टाइटल है, इसीलिए मैंने इसको यहाँ लिखा है। ये टाइटल भी याद रखना ज़रूरी है और एग्जाम में ये एक एज एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है कि what was the original name of from the diary of Anne Frank. All right. It is the real diary of a teenage girl. On Anne's birth, 13th birthday, 12 June 1942, she gets a diary from her parents. She named her diary Kitty and it tells the story of her family who live in Frankfurt, Germany, and suddenly have to go into hiding as a result of Hitler and Nazi Party's treatment of Jews in Europe during the Second World War. Basically इसमें यही बताया गया है कि ये डायरी उनका थर्टीन्थ बर्थडे प्रेजेंट था उनके पेरेंट्स की तरफ से, और ये बर्थडे के दो दिन बाद ही उन्हें नाजीज से बचने के लिए, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान एडोल्फ हिटलर का रूल था, आ, उन्हीं का हर तरफ रूल चल रहा था और उनके, उनकी ही एक आर्मी थी, नाजीज़ थे उसमें, तो नाजीज़ ज्यूज़ को पकड़ लेते थे, अपनी हिरासत में ले लेते थे और बहुत टॉर्चर भी किया करते थे। तो उन्हीं से बचने के लिए Anne Frank और उनकी पूरी जो फैमिली है वो दो साल तक छुपी रही थी, तो इसीलिए उन्हें अपना शहर फ्रैंकफर्ट छोड़कर जाना पड़ गया था। और ये पूरा आ, समय है सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान का। Anne explains that although her family is from Frankfurt, Germany, she now lives with her mother, father and older sister Margot in Amsterdam, Holland. वो छिपकर कहाँ गए? जब वो फ्रैंकफर्ट जर्मनी से भागे तो वो चले गए नीदरलैंड, और नीदरलैंड और हॉलैंड ये प्रोविंसेस हैं बेसिकली, तो कई बार नीदरलैंड को हॉलैंड कह के भी बुलाया जाता है, तो आप कभी भी इस चीज़ से कंफ्यूज मत होना कि कभी नीदरलैंड्स है और कभी तो हॉलैंड है। ओके, ये सब ट्वेल्व प्रोविंसेस में से दो प्रोविंस हैं, हॉलैंड एंड नीदरलैंड, और इनको आ, सेम माना जा सकता है। और इसी की जो कैपिटल है वो है एम्स्टर्डम। तो जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट से निकल के नीदरलैंड के या हॉलैंड के कैपिटल एम्स्टर्डम में जाके Anne Frank अपनी फैमिली के साथ छुपकर रहने लगी। और वो छुपी कहाँ थी? Her father is the director of the Dutch Opekta company. उनके जो पिता की कंपनी है उसी की बिल्डिंग में बेसिकली वो जाकर छुपी थी। अब किस चीज़ की बिल्ड कंपनी थी उनके पिता की? वो थी डच ओपेक्टा कंपनी, यानी यहाँ पे जाम प्रोडक्ट्स बनाए जाते थे, यानी फ्रूट्स का एक्सट्रैक्ट, फ्रूट का एक्सट्रैक्ट या रस निकाल के जो जाम होता है वो बनाया जाता था, और स्पाइसेस भी इनकी कंपनी बनाया करती थी। तो इसी कंपनी की जो बिल्डिंग थी, जो ऑफिस था, उसी में जाके इनकी पूरी फैमिली छुपी थी। Anne leads a normal life. She plays with her friends, has a number of teenage boy admirers and worries about her grades. इसका ये मतलब है, ये बेसिकली अपनी उस लाइफ के बारे में ये बात है जो उन्होंने छिपने से पहले जिस तरीके की उनकी लाइफ थी, तो काफ़ी नॉर्मल और ऑर्डिनरी सी लाइफ थी, बहुत ज़्यादा फुल ऑफ एक्साइटमेंट तो नहीं थी, क्योंकि ज्यूज़ को बहुत ज़्यादा कोई फ्रीडम नहीं थी बेसिकली, बहुत ज़्यादा भी क्या उन्हें बाहर जाना इतना अलाउड नहीं था, और बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस थे जो उन पर एप्लीकेबल थे और वो ज्यूज़ को मानने ही पड़ते थे। ऑलराइट, तो यही सब चल रहा था। तो उनकी सिंपल सी लाइफ थी जो वो जी रही थी। उन्हें अपने फ्रेंड्स के साथ खेलना बहुत पसंद करता था और बहुत सारे मेल एडमायरर्स भी थे उनके, यानी बहुत सारे उनकी एज के जो लड़के थे वो भी उन्हें काफ़ी पसंद किया करते थे। And worries about her grades, ये मैंने आपको इस चैप्टर के <coughs> एक्सप्लेनेशन के दौरान भी बताया था कि वो पढ़ाई में काफ़ी अच्छी रही हैं और काफ़ी अपनी पढ़ाई को लेकर कंसर्न रहती थी, अपने ग्रेड्स को लेके, मार्क्स को लेके भी वो काफ़ी कंसर्न रहती थी कि मैं अच्छे मार्क्स स्कोर करूं और अच्छे से पढ़ाई लिखाई करूं।
Until her family is forced to go into hiding when Margot receives a call up no, uh, notice from the SS. अभी ये लाइफ उनकी जो चल रही थी वो कब तक, ऐसी लाइफ कब तक चली, जब तक उन्हें एक नोटिस, एस एस नोटिस नहीं आ गया, क्योंकि उनकी जो बड़ी बेटी है यानी एन मा एन फ्रैंक की जो बड़ी बहन है जिनका नाम है मार्गट, वो जब 16 इयर्स की हुई तो तब एक नोटिस रिलीज़ किया गया उनके नाम पर, ओके, और उस नोटिस की वजह से ही इस पूरी फैमिली को अपने घर को यानी फ्रैंकफर्ट को छोड़कर एम्स्टर्डम में जाना पड़ा और वहाँ जाके छिपना पड़ा। अब आप सोच रहे होंगे ये एस एस नोटिस क्या है। एस एस नोटिस बेसिकली ये है शुट्ज़स्टाफल। शुट्ज़स्टाफल का मतलब बेसिकली ये है कि ये in the honour of loyalty, the honour of loyalty, ये जो ये बेसिकली एक पार्लियामेंट्री ऑर्गेनाइजेशन थी जिसे एडोल्फ हिटलर लीड करता था। उसकी एडोल्फ हिटलर के कंट्रोल में थी ये ऑर्गेनाइज पार्लियामेंट्री ऑर्गेनाइजेशन। और इसमें बेसिकली ये होता था कि जैसे ही कोई भी जो बच्चा है, जैसे ही वो 16 इयर्स का होता है तो उसके नाम पर एक नोटिस रिलीज़ किया जाता था कि अब आप उसे लेकर आइए और कैंप के अंदर अब भर्ती कीजिए, कैंप के अंदर डाल दीजिए। तो कहने को ही बस एक कैंप है, लेकिन वो एक टॉर्चरस प्रिजन थी फॉर ऑल द ज्यूज़। तो जैसे ही ये नोटिस जारी हुआ, ये पूरी फैमिली अपने आप को बचाने के लिए वहाँ से चली गई और एम्स्टर्डम में जो ऑटो फ्रैंक है उनकी ऑफिस बिल्डिंग में जाके छिप गई। On June 20th, 1942, she mentions how her class is nervous about their results. अभी ये तो उन्होंने बता दिया कि किस तरीके से जाके वहाँ चली गई और ये अब वो अपनी डायरी में, क्योंकि उनके पास अब करने के लिए तो कुछ है नहीं ना, अब उनके पास सिर्फ एक ही फ्रेंड का कंफर्ट रहा और वो फ्रेंड है उनकी डायरी जिसे उन्होंने नाम दिया है किटी। तो उसमें वो अपनी सारी बातें लिखने लगी और अपनी लाइफ के जो किस्से हुए हैं, जो एक्सपीरियंसेस हुए हैं, वो उसमें लिखने लगी। उन्हीं सब एक किस्सों में से एक किस्सा है उनकी स्कूल का और उसी स्कूल के बारे में वो लिख रही हैं जो उन्होंने कब लिखा था, ट्वेंटी जून 1942 में उन्होंने लिखना शुरू किया था, यानी अपने बर्थडे के ऑलमोस्ट एक हफ्ते बाद, सात से आठ दिन बाद उन्होंने लिखना शुरू किया था। तो उन्होंने क्या लिखा कि किस तरीके से उनकी क्लास रिजल्ट को लेकर नर्वस है। Remember quaking <laughs> in its boots, यानी सर से लेकर पैर तक डर से कप कपाना। ऑलराइट, तो इसका यही मतलब है कि कितना वो क्लास डर रही थी। The author says that the only subject she is unsure about is mathematics.
Anne Frank बहुत श्योर थी कि वो और उनकी बाकी की जो फ्रेंड्स हैं वो नेक्स्ट क्लास में डेफिनेटली जाएंगे, लेकिन मैथ्स सिर्फ एक ऐसा, एकमात्र ऐसा सब्जेक्ट था जिसके मार्क्स को लेकर एन फ्रैंक बिल्कुल श्योर नहीं थी कि पता नहीं क्या ही होने वाला है। She and her friend G are trying to stop the students from making noise, but to no avail. No avail मतलब कि कोई रिजल्ट नहीं निकल रहा है जिस चीज़ का, यानी एन जो है अपनी फ्रेंड जी के साथ सब बच्चों को शांत कराने के लिए कोशिश कर रही थी। सारे बच्चे बहुत ज़्यादा नर्वस थे, एक्साइटेड भी हो रहे थे, एक दूसरे से शर्तें लगा रहे थे, बेट्स लगा रहे थे कि कौन अगली क्लास में जाएगा नहीं जाएगा, और यही सब बातें और शोर शराबा हो रहा था उनकी क्लास में। लेकिन एन और उनकी फ्रेंड जो है जी, वो इन्हें रोक रही थी, वो इन्हें रिलैक्स, काम डाउन करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन ऐसा वो कर नहीं पा रही थी। According to the author, about the quarter of the class should not pass as they do not participate in any activities. According to the author मतलब author कौन है हमारे यहाँ? The diarist. Diarist है Anne Frank. तो Anne Frank क्या कर रही थी? उन्होंने कहा कि the quarter, quarter मतलब एक चौथाई, तो उनके अकॉर्डिंग, उनके हिसाब से लगभग एक चौथाई बच्चे जो है ना इस क्लास में, वो ये डिज़र्व ही नहीं करते कि उनको प्रमोट किया जाए अगली क्लास में, उन्हें आगे की क्लासेस में भेजा ही जाए, वो इस लायक हैं ही नहीं। क्यों? क्योंकि वो किसी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट ही नहीं करते हैं। It is very important students कि जब आप पढ़ाई कर रहे हो या अपने you know lectures attend कर रहे हो तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप उसमें और भी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ जो होती हैं उसमें भी पार्टिसिपेट करें। It's very important for any student to be as active as possible. उनका पार्टिसिपेशन ही दिखाता है कि वो कितने ज़्यादा और टैलेंटेड बन सकते हैं और अपने आप को निखार सकते हैं। लेकिन ये जो एक चौथाई क्लास है वो बिल्कुल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करती थी और according to Anne Frank they were like dummies. Remember the word she used for such students was dummies. तो dummies वो बच्चे जो कुछ भी नहीं करते, बस क्लास में आके बैठे रहते हैं और nothing else. Okay, तो उन्हें नेक्स्ट क्लास में जाना ही नहीं चाहिए according to Anne Frank. Anne recalls how the maths professor is constantly irritated by her talkativeness. Well, यहाँ हमें आ, पता चलता है कि <coughs> एन के जो मैथ्स टीचर हैं जिनका नाम है मिस्टर कीजिंग, वो हर वक्त एन फ्रैंक के जो बातूनी रवैया जो है ना, इतनी ज़्यादा बात करती हैं, इतनी टॉकेटिव हैं, उनके उस नेचर से ना बहुत ज़्यादा इरिटेटेड रहते थे कि जब देखो ये बात करती रहती है, जब देखो डिस्टर्ब करती रहती है। So while talking in his classes he gives her extra homework as punishment. जब भी मिस्टर कीसिंग उसको देखते थे बात करते हुए एनी फ्रैंक को, वैसे ही वो उन्हें कुछ एक्स्ट्रा होमवर्क दे देते थे। अब वो होमवर्क कहते तो थे उसको होमवर्क, लेकिन एक्चुअल में वो जो मैथ्स टीचर हैं वो एक पनिशमेंट दे रहे हैं यहाँ पर एन फ्रैंक को। और वो पनिशमेंट्स क्या होते हैं? वो होते हैं कुछ एक्स्ट्रा होमवर्क। और एक्स्ट्रा होमवर्क क्या है? The first punishment is to write an essay on chatterbox. मतलब जो सबसे पहला जो पनिशमेंट दिया गया है ना, वो है कि चैटर बॉक्स वाले टॉपिक पर उनको एन फ्रैंक को लिखना है। तो अ चैटर बॉक्स, और वो एन फ्रैंक जो है इसे एक चैलेंज के तौर पे लेती है, challenge not in a negative way, लेकिन वो इसको एक तरीके से एक मौके की तरह लेती हैं। It's like a chance for Anne Frank कि इस ऐसे के थ्रू मैं अपनी एक बात जो है वो इन तक पहुंचाऊंगी, अपने मैथ्स प्रोफेस मैथ्स प्रोफेसर के प्रोफेसर तक कि बात करना कितना इम्पोर्टेंट है और मेरे लिए बात करना कितना ज़रूरी है और क्यों मैं इतनी बातूनी हूँ। So which the author thinks as weird. पहले तो उन्हें लगा कि ये टॉपिक तो बड़ा ही अजीब सा है, ये टॉपिक क्यों दिया। She imagines about the topic and decides to present concrete arguments in support of talking. She writes that she will try to better herself but cannot eliminate talking completely. इसका ये मतलब है कि उन्होंने पहले तो सोचा कि अ चैटर बॉक्स ये तो कितना अजीबो गरीब सा टॉपिक है और इस पर कोई क्या ही ऐसे लिखेगा, लेकिन फिर उन्होंने सोचा कि देखिए मुझे लिखना तो है ही, तो मैं इसके थ्रू अपने जो प्रोफेसर हैं उन्हें बिल्कुल बताने वाली हूँ कि क्यों टॉकिंग, बात करना, how come uh, talking is relevant. So she started writing in support of talking. मतलब उन्होंने कुछ ऐसे वैलिड पॉइंट्स अपने अकॉर्डिंग इतने वैलिड वैलिड पॉइंट्स दिए, इतने स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स उन्होंने बनाए कि मिस्टर uh, कीसिंग समझें कि बात करना क्यों सही है। और उन्होंने कुछ ऐसी बातें लिखी कि वो अपने आप को बेहतर करेंगी, कंट्रोल करेंगी कि वो बहुत ज़्यादा बातें ना करें क्लास में, क्लास को डिस्टर्ब ना करें, लेकिन फिर भी वो बहुत हद तक इस चीज़ को नहीं सुधार सकती है क्योंकि उनको अपनी मदर से ये जीन्स मिले हैं। She has inherited these traits from her mother and her mother talks a lot. ठीक है, तो इसलिए वो पूरी तरीके से इसे ठीक नहीं कर सकती हैं। तो यहाँ पर उन्होंने बहुत ही एक विटी एक बात कही है, witty, W I double T Y. Witty का मतलब होता है बहुत ही ह्यूमरस होकर कोई बात कहना, बहुत ही मजाकिया तौर पे बात कहना, और शाब्दिक अर्थ इसका होना चाहिए बिल्कुल कि एकदम हाजिर जवाबी। ठीक है, एकदम किसी ने कोई बात कही और उसका एकदम हाजिर जवाबी कहना, एकदम नाप तोल के एकदम नपी तुली बात कहना, उसे कहते हैं विट। नपी तुली बात अलॉन्ग विथ ह्यूमर। ओके, तो ऐसी एक बात कही। तो जब मिस्टर कीजिंग ने ये सारे पॉइंट्स पढ़े एन फ्रैंक के, so the professor finds it amusing. उन्होंने उन्हें ये बहुत ही मज़ेदार लगा और बहुत ही ज़्यादा इनोसेंट भी लगा कि एक तेरह साल, तेरह नहीं सॉरी, वो तब और ज़्यादा छोटी थी, कि इतनी छोटी बच्ची इतनी मज़ेदार बात लिख रही है। But a lot finds it amusing but allots another allots another topic after she did not change her nature. लेकिन उन्होंने फिर भी इस चीज़ को बहुत लाइटली, ऑल्दो उन्हें पसंद बहुत आया, उन्हें मजाकिया भी लगा सब है, लेकिन फिर भी बहुत ईजीली उन्होंने इस बात को जाने नहीं दिया और उन्होंने एन फ्रैंक को एज अ पनिशमेंट एक दूसरा होमवर्क दिया और उन्हें एक दूसरा टॉपिक अलॉट किया, असाइन किया। वो टॉपिक था एन इनकरेजेबल चैटर बॉक्स, मतलब दूसरा टॉपिक जो दिया वो था uncorrigible chatterbox. The topic is an uncorrigible chatterbox which refers to a habit that is difficult to change. Incorrigible का मतलब होता है a habit which is difficult to change, मतलब जिसको चेंज करना मुश्किल है या कोई भी ऐसी चीज़ जिसको करेक्ट करना बहुत ही मुश्किल है। यानी एक ऐसा चैटर बॉक्स, ऐसी एक बातूनी लड़की जिसको बदला ही नहीं जा सकता। अब ये पॉइंट उन्होंने क्यों दिया? क्योंकि यही पॉइंट एन फ्रैंक ने अपने पुराने ऐसे के अंदर मेंशन किया था कि मुझे बदल पाना बहुत मुश्किल है क्योंकि मेरे अंदर तो ये जीन्स आए हैं मेरी मदर से, मेरी मदर भी बहुत बात करती है, और ये भी कि आ, इतना ज़्यादा मैं कोशिश करूँगी लेकिन एक स्टूडेंट का ट्रेट है ये, मतलब बच्चों का, बच्चों की ये आदत ही होती है क्योंकि वो चंचल होते हैं तो बच्चों की आदत होती है कि वो बहुत ज़्यादा बात करते हैं, बहुत सारी चीज़ें इस तरह से उनके अंदर एक हर वक्त एक नटोरियस वाला एटीट्यूड रहता है, तो उनके लिए चेंज होना बहुत मुश्किल है। तो चेंज होना मुश्किल है तो इसी चीज़ पर मिस्टर कीसिंग ने यानी मैथ्स टीचर ने कहा कि जो कभी ना चेंज हो सके ऐसा चैटर बॉक्स, ऐसे टॉपिक पे अब तुम एक ऐसे लिख कर लेकर आओ। तो अब क्या करती हैं Anne Frank? After keeping an eye on her the professor gives her another topic, quack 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 said mistress chatterbox. अभी एन फ्रैंक ने क्या किया, इस टॉपिक पे भी कुछ ना कुछ लिख ही दिया था और उन्हें दे दिया लिखकर, लेकिन उनका बात करना अभी भी बंद हुआ नहीं। अब मिस्टर कीसिंग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए कि ये क्या, ये तो रुक ही नहीं रही है बात करने से, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। तब वो आए अपने थर्ड पॉइंट पे और उन्होंने <laughs> कहा कि अब लिखिए quack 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 said mistress chatterbox. इसका ये मतलब है क्वैक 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 मतलब है कि बक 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 <laughs> करते रहना। अगर इसका शाब्दिक अर्थ हिंदी में मैं अगर अनुवाद करूँ तो यही है कि बक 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 कर रहे हो और कौन कर रहे हो, कौन कह कौन कर रहा है बक बक बक, सेड मतलब कौन कह रहा है यहाँ पे, mistress chatterbox. Who is mistress? Anne Frank and chatterbox. So miss chatterbox basically यही टाइटल दिया है इन्होंने, uh, जो मैथ्स टीचर हैं उन्होंने यही टाइटल दिया एन फ्रैंक को that she is a chatterbox और वो क्वैक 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 कर रही हैं। इस टॉपिक पर अब लिखो।
ये टॉपिक उन्होंने ऐसा इसलिए बनाया क्योंकि उन्हें देख लिया कि भाई कुछ भी कर लो, एन फ्रैंक तो सुधरने वाली है नहीं, वो तो बातें करती जाएगी ना, वो चेंज हो रही है और वो बातें करती जा रही है, करते जा रही है नॉन स्टॉप, तो कुछ तो स्टॉप करने के लिए रुकना पड़ेगा। तो इसलिए उन्होंने एक ऐसा टाइटल चूज़ किया जो सुनकर हंसी भी आए and everybody started making fun of Anne Frank. In fact वो ये इतना फनी लगा सबको कि एन फ्रैंक खुद भी इस पर हंसने लग गई। Now what she did later, She runs out of thought after writing two times on a similar topic. She decides to write her third topic in the form of a poem and writes a satire, and luckily the professor takes it lightly. इसका ये मतलब है कि पहले के जो दो टॉपिक थे ना, अ चैटर बॉक्स और एन इनकरेजेबल चैटर बॉक्स, इन दोनों टॉपिक्स पर लिख लिख कर उन्होंने अपने सारे, अब एक छोटी बच्ची उसके अंदर कितना ही आ, कितना आइडियाज़, वो नए नए आइडियाज़ ला सकती है, तो अपने सारे आइडियाज़ जो हैं वो उन्होंने पहले दो एसेज में लिख दिए, सारे ओरिजिनल आइडियाज़, सारी क्रिएटिविटी सब पहले के दो एसेज में डाल दी। अब यहाँ पर नया पनिशमेंट आ गया, एक और असाइनमेंट। अब इसमें वो क्या करे, तो उसमें उसने सोचा कि मैं इसको इस तरीके से लिखूंगी, एक पोम की तरह लिखूंगी, एक वर्स की तरह लिखूंगी। और इसमें उन्होंने हेल्प ली अपनी एक फ्रेंड सानी से, क्योंकि सानी पोएट्रीज़ लिखने में बहुत ज़्यादा अच्छी थी। तो उन्होंने सोचा, एन फ्रैंक ने सोचा कि मैं इसकी हेल्प लेके ये पोम लिखती हूँ। और उन्होंने लिखा एक डक और एक स्वान के डकलिंग्स जो होते हैं उनके बारे में, कि डकलिंग्स बहुत ज़्यादा क्वैक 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 कर रहे थे, जो कि एक बहुत ही ऑब्वियस चीज़ है। छोटे छोटे बच्चे तो आवाज़ करते ही हैं ना, again for the obvious reasons कि वो छोटे होते हैं, चंचल होते हैं, आवाज़ें करेंगे, शरारतें करेंगे। यही तो बचपना होने की एक निशानी होती है, बच्चा होने की एक निशानी होती है, इजंट it. लेकिन इस बात से इरिटेट होके स्वान ने क्या किया, यानी स्वान कौन है यहाँ, फादर ऑफ दीज डकलिंग्स। तो फादर स्वान ने क्या किया, <laughs> तीनों ही डकलिंग्स को खा लिया पूरा। मतलब इतना ज़्यादा तेज़ गुस्सा आया कि ये शोर कर रहे हैं तो मैं शोर बंद करने के लिए चलो इन्हें खा ही लेता हूँ। यहाँ डकलिंग्स कौन है, एन फ्रैंक अपने आप को डकलिंग की तरह बताने की कोशिश कर रही हैं, और जो फादर स्वान है वो यहाँ उसने इनडायरेक्टली किसको बोला है, मिस्टर कीजिंग को बोला है कि हम तो बच्चे हैं, हम तो शोर करेंगे, बातें भी करेंगे और शरारतें भी करेंगे, but you are so senior, आप इतना मैच्योर हैं, आप कहीं ना कहीं तो समझिए कि हम ये शरारतें करने से अपने आप को रोक नहीं सकते, तो क्या आप हमें खा ही जाओगे। <laughs> यही उन्होंने ये पोम के जो पोम की तरह जो ऐसे लिखा है उससे समझाने की कोशिश की है। एक और चीज़ जो वो यहाँ कर रहे हैं, ये उन्होंने एक सटायर की तरह कहने की कोशिश किया है कि एक डायरेक्ट अटैक नहीं, इनडायरेक्ट वे में कुछ बात कह देना ताकि सामने वाले को टू द पॉइंट समझ में आ जाए। और मिस्टर कीजिंग को भी ये बात टू द पॉइंट एकदम समझ में आ गई थी। लेकिन समझ में आने के बाद उन्होंने किया क्या, क्या उन्होंने गुस्सा किया? आइए चलिए देख लेते हैं।
Her topic in the form of a poem and writes a satire, and luckily the professor takes it lightly. Professor ने भी इसे बहुत लाइटली लिया, बहुत अच्छे वे में लिया, बहुत ही पॉजिटिवली लिया। And the professor recites the entire poem in front of the class and the author talked inter- uninterruptedly after this. इसका ये मतलब है कि इसके बाद जो जब उन्होंने, अ, मिस्टर कीजिंग ने भी एन का पॉइंट समझा कि वो कहना क्या चाह रही हैं, उन्हें भी ये ऐसे पढ़ के बहुत ही बढ़िया लगा, उन्हें उनका पो-, एन फ्रैंक का पॉइंट भी समझ में आया और इतना अच्छे से समझ में आया कि ये पोम उन्होंने अपनी पूरी क्लास को पढ़ के सुनाई, अपने भी कुछ एडिशनल कमेंट्स लगाए और उन्होंने अपनी बाकी क्लासेस में बाकी स्टूडेंट्स को भी ये पोम पढ़ के सुनाई that I am the father swan who can eat little ducklings. Okay, उसके बाद से एन फ्रैंक को कभी भी रोका टोका नहीं गया। जितनी बातें करनी है करो, जितनी <laughs> शैतानियाँ करनी है करो, नो इश्यूज एट ऑल, क्योंकि बच्चे हो, शैतानियाँ तो करेंगे ही। The most important message of the story is that all people have the right to live in freedom. देखिए क्या सेंस है कि ये हमें बताया जा रहा है कि ये चैप्टर में क्या है या उन्होंने अपनी डायरी में बेसिकली क्या लि-, लिखा है। ये एक छोटा सा इंटरेस्टिंग सा एक्सर्प्ट जो एन फ्रैंक की डायरी में से लिया गया है, ये क्या है? इसका ये मतलब है कि कोई भी इंसान है, चाहे औरत है, मर्द है, बच्चे हैं, बड़े हैं, बूढ़े हैं, इस धरती पे कोई भी व्यक्ति है, चाहे इंसान और जानवर कुछ भी है, हर किसी को आज़ादी से रहने का, आज़ादी से सांस लेने का अधिकार है और किसी भी वजह से छोटे या बड़े या जेंडर के बेसिस पे या एज के बेसिस पे ये डिफ्रेंसिएशंस नहीं होने चाहिए। चाहे सीनियर हो या जूनियर हो, कुछ कंफर्ट तो हर किसी को ही चाहिए, इजंट इट? तो इसे यही मेन मैसेज है, मेजर मैसेज है इस पूरे चैप्टर का, जो इस डायरी के थ्रू आप तक, हम तक, हम सभी तक पहुंचता है। तो स्टूडेंट्स, इसी के साथ ये वीडियो एंड होता है। आई होप आपको ये समरी अच्छे से समझ में आई होगी और अगर आपको किसी भी तरीके का कोई भी डाउट है, आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अब मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains आपको प्रोवाइड करवाता है high quality content and education के साथ ये सभी टॉप कोर्सेज, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ अगर ई नोट्स और ई बुक्स चाहिए तो आप लिंक, लिंक्स दिए गए हैं डिस-, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उन्हें विजिट कर सकते हैं। और वीडियोस के एक्सेस के लिए आप W W W dot magnet brains dot com को भी विजिट कर सकते हैं। आप हमें ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और Magnet Brains को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you so much.